और लगा लो सेटअप यार, क्या कर रहे हो तुम? कितनी देर बजाऊंगा इसको मैं? अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Adil and you are watching tester Sarkar। तो यार आज की जो हमारी एक प्रोडक्ट होने वाली है वो है भाई ये Indoor Forest के नाम से आने वाला मार्केट में ये air purifier। इसको फिलहाल साइड पे कर देते हैं और देखते हैं कि भाई वाई air purifier। यार जिस तरह के हमें याद है कि हम जब स्टार्ट छोटे थे तो हम पानी पीते थे, घरों में नहरी पानी आता था, हम वो पी लेते थे और ठीक ठाक रहते थे। फिर थोड़ी सी उसमें polution स्टार्ट हुई तो कैंस का पानी आना स्टार्ट हो गया। उसके बाद थोड़ा सा एक और ज़्यादा polution का सिस्टम हुआ क्योंकि पानी जो था वो बहुत ज़्यादा पोल्यूट हो रहा था। और उसके बाद हमने स्टार्ट कर दिया फिल्ट्रेशन प्लांट्स, क्योंकि फिल्टर जो home फिल्ट्रेशन प्लांट थे छोटे छोटे कैंस के साथ जो आते थे वो भी काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गए। और फिर इंडस्ट्रियल लेवल पर जो है प्लांट्स लग गए। इसी तरह जो हवा हम इनहेल कर रहे हैं उस हवा हवा में इतनी ज़्यादा polution हो चुकी है। एक इंटरनेशनल रिपोर्ट के मुताबिक जो सेंट्रल पंजाब है उसके कुछ सिटीज़ जो हैं जैसे लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान वगैरह, यहाँ पे polution जो है वो दुनिया की मतलब हाईएस्ट रेटेड पोल्यूटेड सिटीज़ में जो काउंट हो रहे हैं। और इसकी वजह ये थी कि smog. अब smog में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा dirt particles, dust particles, pollens, viruses होते हैं जो माइक्रोन्स में होते हैं और जो बैक्टीरियाज होते हैं। इसके अलावा एरोसोल और जो सब particulate matters होते हैं, लिक्विड मैटर्स, वो जो है हवा में जो है वो मिक्स हो जाते हैं और हवा में उस सीज़न के अंदर नमी होती है और उस वजह से जो है हवा जो है पोल्यूट हो जाती है। अब इस तरह की जो हवा है वो इंसानी बॉडी के लिए उतनी ही ख़तरनाक है जितनी कि एक सिगरेट जो है वो एक इंसान के लंग्स के लिए होती है। और इस वजह से इंसान में डैमेजेस जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। उसमें जो नीज़ल ब्लीडिंग है, जिसको आप पंजाबी में जो कहते हैं नक्सीर फूट गई है, वो उस वजह से हो रही थी। और उसके अलावा आंखें दर्द करना, नज़र का कमज़ोर होना, इचिंग और गले और रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए भी वो उतना ही ख़राबी पैदा कर रहा था। और जिस तरह हमने पानी के लिए फिल्ट्रेशन प्लांट्स यूज़ करना शुरू कर दिए थे, इसी तरह ही ये एक फिल्ट्रेशन, air फिल्ट्रेशन है। ये प्लांट ही है एक किस्म का जो कि आपके घर में होगा और आप इंडोर में रख के घर को जो है वो उसकी जो environment है, उसकी जो आबो हवा है उसको कंट्रोल करके उसको clean कर सकते हैं। कुदरती तो नेचुरली अल्लाह ताला ने दरख्त जो दिए हैं वो हमें वो इस चीज़ को मतलब कर रहे हैं, उसका हवा को साफ़ करते हैं। लेकिन क्योंकि वहाँ यहाँ पे लकड़ी की कटाई और ये इतना ज़्यादा हो गया क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो बर्निंग भी थी और फर्नीचर जो है वो फर्नीचर तो अरूज है ना, क्योंकि ब्याह का सीज़न आता है तो उधरों जंगलात जेह्ड़े हैं ना वो गंजे कर दिते जाते हैं क्योंकि वो काट देते हैं सारी लकड़ी के भाई कुड़ी नूं बेड जहेज़ और मतलब यार क्या मतलब है आपका, क्या मतलब है कि जिस घर में उसकी शादी होके जा रही है वहाँ पे ड्रेसिंग टेबल नहीं होगा उसके मेकअप करने के लिए? यार ऐसी बात बिल्कुल नहीं होता है, लकड़ी का कटाव ज़रा जो है ना वो कम करें। तो लेकिन इंडोर में क्योंकि जो दरख्त है वो लग नहीं सकते और इंडोर की हवा को जो clean करने के लिए जो चीज़ होती है वो है air फिल्ट्रेशन प्लांट। अभी पहले इसको ओपन कर लेते हैं, फिर इस पर फर्दर जो डिस्कशन करते हैं।
इसका मुझे नाम बड़ा अच्छा लगा, उन्होंने कहा कि भाई ये Indoor Forest है, मतलब जो forest जो है वो आउटडोर में कर रहे हैं दरख्त, वो इंडोर में करेगा। इसको ओपन करते ही सबसे ऊपर जो है वो हमें ये एफ ए क्यू का पेपर मिल जाता है, जिसपे इसके यूज़ और इसके जो फीचर्स हैं उसकी डिटेल्स है काफ़ी अच्छे तरीके से क्वेश्चन आंसर के। एक पहले तो पेपर आते थे ना, वो सीन नहीं है। इसके ऊपर ये पैकिंग है और पैकिंग के बाद हमने इसको सिर्फ इसका ये जो लिड है ये उठाना है, यहाँ से इसको हाथ को एंटर करके बॉक्स से इसको निकाल लेना है और बॉक्स को हमने कर देना है साइड में। तो यार ये जो purifier है ये बॉक्स से हमारे पास बाहर आ गया है। इसको ज़रा मैं आपको फेस दिखा देता हूँ, मुंह दिखाई की रस्म भी इसकी कर लेते हैं। और इसको ज़रा जो है ना अभी इसके ऊपर भी वो इसी तरह की ब्रांडिंग हुई है। अब ये आया कहाँ से है कि भाई ये एक पाकिस्तानी लोकल इंजीनियर है, उसने डेवलप किया और उसने इसकी प्रोडक्शन स्टार्ट की है। पहले ये जो air purifiers थे ये इंटरनेशनल जो ब्रांड थे जैसे हिटाची, पैनासोनिक और I think के एम आई की तरफ से भी जो इस तरह के purifiers थे ना Pakistan में आ रहे थे, लेकिन उनकी जो कॉस्ट थी वो बहुत ज़्यादा थी। वो लिटरली तकरीबन फोर्टी थाउजेंड से वो प्लस जा रहे थे, thirty thousand, forty thousand, fifty thousand के राउंड अबाउट आ रहे थे। लेकिन क्योंकि ये पाकिस्तानी मेड है, वो जो एक मेक इन Pakistan का नारा है ना, उसके अंडर इसको डेवलप किया गया और ये सेम स्टैंडर्ड पे सेम क्वालिटी की जो ये वर्किंग प्रोवाइड कर रहा है और सेम तरह की air प्योरीफिकेशन जो है प्रोवाइड करता है, लेकिन इसकी प्राइस जो है वो कम है। अब ये जो air purifier है ये अवेलेबल है Pakistan में 17,500 की प्राइस के अंदर। तो यार ये जो air filter है ये आ, हमें प्रोवाइड किया गया है iforest डॉट पी के नाम की एक वेबसाइट है, उनकी तरफ से प्रोवाइड किया गया है, जो कि इसको लोकली Pakistan के अंदर जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, सिर्फ असेंबल नहीं कर रहे, इसको प्रॉपरली प्रोड्यूस कर रहे हैं। और उसका ये जो फिल्टर है ये भी प्रॉपरली यहाँ पे जी मैन्युफैक्चर हो रहा है। अब इसकी इस जो purifier है इसकी जो प्राइस है वो 17,500 रखी गई है। और ये जो फ़िल्टर है, जो रिप्लेसमेंट फ़िल्टर है जिसको HEPA filter कहते हैं, ये HEPA filter होता क्या है इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। ये फ़िल्टर जो है ये 1790 रुपीज़ की प्राइस टैग के अंदर जो है ये अवेलेबल है। अब यार इसकी बात कर लेते हैं कि ये किस टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है। तो इसके ऊपर एक प्री फिल्टर है जो हमें दिया गया है। अब ये जो फिल्टर है ये एक सिंपल मैट की तरह का फिल्टर है जिसको आप वैक्यूम से भी clean कर सकते हैं, जिसके ऊपर डस्ट आ जाए। और इसके अलावा इसको जो आप clean कर सकते हैं वो आप वॉश भी कर सकते हैं या डस्टिंग जिस तरह करते हैं उस तरह कर सकते हैं। और इसका जो मेन फिल्टर है वो है ये फिल्टर। इस फिल्टर को कहते हैं, ये HEPA filter है, ये लेयर्स की कंडीशन तरह से प्रोड्यूस हुआ होता है। और ये क्या करता है कि हवा में 2.5 माइक्रोन जो particulate matter होता है उसकी जो क्वांटिटी है वो कम करता है। अब ये क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए? ये क्वांटिटी अगर 75 से कम है environment के अंदर तो हमारे लिए एक मतलब अच्छी ऑक्सीजन जो है वो इनहेल कर रहे हैं, अच्छी सांस ले रहे हैं। लेकिन अगर ये 75 से अबव है इसका लेवल तो ये जो है ना मतलब हवा वो हमारे लिए मतलब कह लें कि सिगरेट पीने के बराबर ही हो जाती है। और जब smog हो जाता है तो ये जो क्वांटिटी है ये 200 से एक्सीड कर जाती है। और सम टाइम तो हमने नोट किया है कि ये 440 के राउंड अबाउट जो है वो चली जाती है environment के अंदर। अब ये चेक कैसे किया जाता है? अब ये चेक किया जाता है ये फिल्टर जिसको हम एम पी लेवल फिल्टर कहते हैं, पी एम लेवल फिल्टर कहते हैं, particulate matter. Particulate matter का साइज़ जो है वो 2.5 माइक्रोन होता है। अब इस टाइम हम देख लेते हैं कि रूम के अंदर जो और इसकी क्वालिटी है, इसका जो लेवल है वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 28 के राउंड अबाउट आ रहा है, मतलब हम एक सेफ environment में बैठे हुए हैं। लेकिन जैसे ही स्मोक स्टार्ट होगी तो ये अबव 100 जाना स्टार्ट कर देगा। और उस तरह का environment क्रिएट करने के लिए, क्योंकि हमने पैसे तो खर्चे हुए हैं, स्मोक मशीन हमारे पास है, उसको चला के देखेंगे और, और उससे चेक करेंगे कि इसका जो लेवल है वो कितना अप जाता है और बाद में कितनी देर में ये जो air filter है इसको डाउन लेके जाता है। तो इसको भी पावर के साथ अटैच कर लेते हैं, इसको मैं दोबारा असेंबल कर देता हूँ और उसके बाद स्मोक चला के तो चेक करते हैं। तो यार इसको सेटअप कर लेते हैं। अब ये जो फिल्टर है जिसके इस फिल्टर के ऊपर हमने ये जो क्या कहते हैं वेलक्रो के साथ इस प्री फिल्टर को लगा लेना है और इस फिल्टर को हम थोड़ा सा आगे कर लेते हैं ताकि आपको प्रॉपरली पता चल सके। अब इसके जो लिड है इसको ओपन करना है और इस प्री फिल्टर को आउटसाइड फेसिंग यानी बाहर वाली साइड पर रख के इसके अंदर जो है हमने डाल देना है और सिंपली लिड को बंद कर देना है। अब इसको यूज़ करना कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, इसके साथ रिमोट या फंक्शन नहीं है। ये एक एसी जो प्लग है वो आता है जो हम सिंपली प्लग में जो है वो लगा देंगे और एक ऑन ऑफ का स्विच है। तो सिंपली हमने इसको लगा के साइड पे कर देना है और भाई स्विच से इसको ऑन कर देना है और उसके बाद हम चेक करेंगे कि क्या सिस्टम है। अब इसको हमने प्लग इन कर लिया है। प्लग इन के बाद अभी हमने स्मोक जो है वो भाई स्मोक मशीन नहीं चलाई और इसके बाद इसके हम चेक करते हैं कि ऑलमोस्ट 23 के राउंड अबाउट जो है वो हमारे पास रीडिंग आ रही है pm 2.5 जो माइक्रोन लेवल का particulate matter होता है उसकी। अब हम भाई स्मोक चलाते हैं, 3 2 1 स्मोक। अब smog आती ही इस मीटर पे जो रीडिंग है वो ऑलमोस्ट 600 के आसपास जो है वो जा चुकी है और इस 600 के बाद हम मैं इस मशीन को ऑन कर देता हूँ और ये जो है अपनी मतलब वर्किंग स्टार्ट कर देगा और प्योरीफाइंग जो करनी है वो स्टार्ट कर देगा। और मैं इसके जो अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ इसके बाहर वाली साइड पे जहाँ पे ये इनटेक कर रहा है तो ऑलमोस्ट 600 के राउंड अबाउट जो है रीडिंग आ रही है। और अगर मैं जहाँ से ये मैं आउटपुट दे रहा है, जहाँ से हवा को आउट कर रहा है, अगर मैं वहाँ पे रखता हूँ तो इसकी जो रीडिंग है वो स्लोली जो है वो डाउन जाना स्टार्ट हो जाएगी। अब ऑलमोस्ट 3 से 4 सेकंड के बाद जो है इसकी रीडिंग जो है वो दोबारा डाउन जाना स्टार्ट हो गई है और ये नॉर्मल पे आते आते देखते हैं कितना टाइम लेती है। अभी मुझे आसपास जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्मोक, स्मोक नज़र आ रहा है जिसको हमने एज ए स्मोक कंसिडर किया हुआ है। तो इसको चेक करते हैं। अब ये काफ़ी स्पीड से नीचे जाना स्टार्ट हो गई है इसकी रीडिंग। काउंटडाउन स्टार्ट करूँ तो मुझे लगता है कि मुझे काफ़ी टाइम लग जाएगा। 600 से ऑलमोस्ट हाफ हो चुकी है विद इन 10 सेकेंड्स और अभी हम दोबारा काउंट जो है अपनी कंटिन्यू रखते हैं और चेक करते हैं। अब विद इन ऑलमोस्ट 20 सेकंड्स जो है ना इसने अपनी रीडिंग को दोबारा जो है पहले 23, 26 के राउंड अबाउट आ रही थी, लेकिन इसकी जब आउटपुट air है जो ये purifier करके दे रहा है इसमें जो 10 से भी नीचे जो है वो रीडिंग इसकी जा चुकी है और ये ऑलमोस्ट 6 फाइव, ये वही उस तरह काउंटडाउन है जिस तरह न्यू ईयर पे नहीं हो रहा होता कि ten nine eight seven six, अब ये फाइव पे आके जो है वो स्टॉप हो चुकी है। मतलब इससे ज़्यादा जो है ये अभी बल्कि नीचे जा रही है, अभी चार हो चुकी है इसकी जो रीडिंग है। तो मतलब ये जितनी नॉर्मल टेम्परे रूम की जो रीडिंग होती है जो कि ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी सिक्स आ रही थी, ये उससे भी दस गुना इस पर कम ले आई है। और अगर हम देखें कि जो जब हमने smog जो है वो हम में किया था तो वो ऑलमोस्ट सिक्स हंड्रेड के आसपास जा चुकी थी रीडिंग। अगर उससे कंपेयर करें तो ये तकरीबन उसको 300 टाइम्स जो है वो डाउन लेके आ चुकी है। तो यार अब मैं ये purifier है इसको ऑफ कर चुका हूँ और मैं नॉर्मल रूम की जो टेम्परे जो रीडिंग है, टेम्परेचर रीडिंग, क्योंकि आमतौर पे हमें जो आदत है वो टेम्परेचर नोट करने की है, हमें तो पता ही नहीं था कि भाई air भी प्योरीफाई होती है, ये भी कोई काम होता है, तो ये बंदे ने हमें बताया है। तो जो रीडिंग है वो ऑलमोस्ट जितनी हम smog से पहले थी रूम की polution जो लेवल था या उसकी प्योरिटी लेवल था वो जितना था उतने उस पर ही ये वापस आ चुका है और उसने हवा से सारा जो smoke है वो clean कर दिया। अब इसमें हो क्या रहा होता है कि इसको दोबारा से साइड पे कर देते हैं और इसके फ़िल्टर की बात कर लेते हैं। और इसके फ़िल्टर की तरफ आते हैं तो भाई ये जो फ़िल्टर है इसको कहते हैं HEPA filter. अब ये एक ऐसा फ़िल्टर है डेवलप किया गया जिसको इंटरनेशनल स्टैंडर्ड जो मतलब फर्म्स हैं जैसे I S O, I S O जो है उसके हिसाब से इस फ़िल्टर को जो क्लीनिंग लेवल है वो 99.95% जो particulate matter होता है उसने हवा में से उसको clean किया होता है। और जो ए एस एम ई जो कि अमेरिकन लेवल अमेरिकन स्टैंडर्ड है उसके हिसाब से 99.97% जो है ये हार्मफुल particulate matter जो होते हैं हवा में से उसको clean करने की कैपेसिटी रखता है। अब ये जो फ़िल्टर है इसकी जो रिप्लेसमेंट है वो ऑलमोस्ट थ्री टू फोर मंथ्स के बाद जो है वो आपने इसकी रिप्लेसमेंट जो है इसको purifier के अंदर करनी है। और तब जब ट्वेंटी फोर बाई सेवन ये purifier अगर आपके इंडोर में चल रहा है तो आपने थ्री से फोर मंथ के बाद ये फ़िल्टर जो है इसको चेंज करना है। और ये फ़िल्टर जो है ये सत्रह सौ नब्बे रुपये के प्राइस टैग में अवेलेबल है। और ये जो फ़िल्टर है ये आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, आपने इसको सिर्फ टाइम टू टाइम मतलब दो चार दिन बाद आपने इसकी डस्टिंग या वैक्यूम या इसको वॉश करके इसकी जो क्लीनिंग है वो करते रहना है। तो यार अगर आप इस purifier को जो है वो परचेज़ करना चाहते हैं और उसको ऑर्डर करना चाहते हैं तो इसका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो स्क्रीन पे भी शेयर कर दूंगा और डिस्क्रिप्शन में के अंदर भी इसका मेंशन कर दूंगा। और इसके अलावा आप iforest डॉट पी के पे जाके वेबसाइट जो है उसको विजिट करके वहाँ से भी इसका जो है आप परचेज ऑर्डर जो है वो प्लेस कर सकते हैं। अब इसका होना इंतहाई ज़रूरी है उन घरों में जिन घरों में न्यू बॉर्न बेबीज़ हैं या जिन लोगों को स्किन के बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं उनको ये जो है वो परचेज़ करना काफ़ी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि डिफरेंट तरह के अगर आप लोशन या क्रीम्स भी अगर यूज़ करते हैं तो वो भी जो है वो एट सम एक्सटेंट जाके स्किन को स्किन को जो है वो डैमेज करना स्टार्ट कर देती हैं। इसलिए ये एक बहुत ज़्यादा घर के अंदर जंगल वाला हिसाब हो जाता है। अब इसके अलावा इंडोर में ये इसलिए जो है यूज़ करना इजी हो जाता है, क्योंकि आउटडोर में जब हम जाते हैं तो तो हम मास्क यूज़ कर लेते हैं, जो कि हमें पता है कि एन नाइन्टी फाइव या नाइन्टी एट के नाम, नाइन्टी सेवन के नाम से हमारे पास जो मास्क थे वो अवेलेबल थे। लेकिन इंडोर में जब हम मास्क लगाते हैं तो वो थोड़ी सी घुटन वाली फीलिंग जो है वो इंसान को आना स्टार्ट हो जाती है। तो इंडोर में मास्क पहनना जो है वो वो छोड़ देता है कि यार अब तो अंदर आ चुका हूँ। लेकिन इंडोर में भी क्योंकि उसी हवा का जो कुछ हिस्सा है वो हमारे इंडोर रूम्स में होता है, लेकिन क्योंकि वो इतना ज़्यादा नहीं होता इसलिए हमें फील नहीं हो रहा होता। लेकिन जो मीटर्स शो करते हैं उसके बाद हमें पता चलता है कि भाई इंडोर भी उतना ही डैमेज हो जाएगा जितना आउटडोर। तो इसलिए इंडोर में ये चीज़ होना ये बहुत ज़रूरी है। तो यार ये जो है ये 35 वाट्स पे जो है वर्किंग कर रहा होता है। ये 35 वाट इतना ही है जितना कि हमारे घर में एक एनर्जी सेवर चल रहा होता है। तो एनर्जी सेवर तो हमें कोई फ़ायदा नहीं दे रहा होता, लेकिन ये health जो है उसको मेंटेन कर रहा है। तो इसके लिए 35 वाट्स जो है ये कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, कोई साढ़े आठ हज़ार के आसपास बनता है। तो साढ़े आठ हज़ार आप दोबारा पे करके एक नए पीस के साथ अपना पुराना पीस जो है उसको रिप्लेस कर सकते हैं। और वैसे यार ये मीटर जो है ये आमतौर पे घर वाले तो यूज़ करेंगे नहीं और मतलब बहुत ज़्यादा नेसेसरी भी नहीं है, लेकिन अगर फिर भी आप इतने कॉन्शियस है कि आपने जो है उसको यूज़ करना है, आपने देखते रहना है कि आपके आसपास का environment किस तरह का है, तो ये मीटर जो है ये भी अब उसी वेबसाइट से आपको अवेलेबल हो जाएगा। और I think ये ऑलमोस्ट जो है सेवन थाउजेंड के राउंड अबाउट जो है आपको अवेलेबल हो जाएगा। उस वेबसाइट पर आप इसको भी ऑर्डर कर सकते हैं। ये जो है air प्योरीफिकेशन फिल्टर मीटर के नाम से जो है अवेलेबल है। तो इस वीडियो को आपने ज़रूर लाइक कर देना है दोस्त, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, दोस्तों के साथ शेयर कर देना है और बेल का आइकन दबा देना है। और शेयर इसलिए करना है कि भाई हो सकता है कि आपको इस चीज़ की ज़रूरत ना हो, लेकिन किसी और को जो पहले ही एक सफ़र कर रहा है इस चीज़ से उसको इसकी ज़रूरत हो और उस तक पहुंच जाए और वो जो है वो एक मतलब एक्स्ट्रा पैसे खर्च करने के बजाय मार्केट में एक अच्छी चीज़ जो है वो कम पैसों के अंदर जो है वो उसको अवेलेबल हो जाए, मतलब उसका भी भला हो जाए, हमारा भी भला हो जाए, आपका भी भला हो जाए, सवाब तो आपको भी होना है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए मज़ेदार किस्म की इस तरह की प्रोडक्ट और यूज़फुल जो जो यूज़फुल भी हैं उस तरह की प्रोडक्ट जो है वो लेके आते रहेंगे, उनको टेस्ट भी करते रहेंगे कि वो एग्जैक्टली वर्क कर रही हैं या नहीं कर रही। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आप सबसे मुलाकात होगी, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।